तोड़ा प्रोग्रम रिकार्ड हो जाएगा बस रिकार्डिंग उन्हाने लगाईए जैसे कि आप जानते हैं इनने देखा होगा बहुत सारी फिल्मों में टीवी सीरियल्स में और इसके साथ ये पंजाबी की बहुत अच्छी लेखिका है इनकी कुछ कहानियों का अनुवाद मैंने भी किया है अभी फिलहाल एक और भी करनी है मुझे कहानी इनकी अनुवाद तो टीवी और फिल्मों से तो हम जो है न बहुत सारे कलाकारों को देखते हैं उनसे हमारा परिचे नहीं होता लेकिन एजा लेखक हम जो है कुलबीर जी को लेखका के तोर पे जानते हैं और इनसे मिल चुके हैं दो तीन बार तो आज ये हम इनकी परतें जब सक्षियत की कई परतें खुलेंगी तो उसमें लेखका होना भी आएगा लेकिन उसके साथ ये बात जो करेंगी जो इनका आज लेक्चर का विशे है अब इने जनून ते जादू हो सकता है ये थोड़ा पंजाबी में भी बोलेंगी हिंदी पंजाबी मिक्स करके या पंजाबी में बोलें तो अपने बारे में हमने तो देखिए इतनी सी सरफ जानकारी है बाकी जो है जब ये बात करेंगी तो इनकी सक्षियत की कई परतें हमारे सामने खुलकर सामने आएंगी तो मैं आपका स्वागत करती हूँ कुलवीर जी बहुत बहुत और अब आपका ये सबने आपके पास मंच है आप अपने साथ हमें भी जोड़िए और अपने जीवन की यात्रा में ले चलिए आईए जी सबतों पहला में तन्वाद करना चाहांगी श्रीगुरु नानक देख खालसा कॉले दे प्रिंसिपल डॉक्टर गुर महेंदर सिंग जीदा डॉक्टर बलविंदर कॉर बिंदरा जीदा टे डॉक्टर शोभी का मुकुल जीदा जिननने मैंनो इस काबिल समझे है कि मैं त्धिनाहियर अभिनदन अभार में ऐज जिस विशे गलकन जारही ह 애ाँ हाए अभिने जनून नाल आपनाया जाएगा जिदा आ जड़ है ते जादू भी ओ जो सिर्चड के बोलता है बहुत अच्छे जी बहुत अच्छे अभीनेनू कर ले अपना करियर बनाड़ ले बहुत ही शिद्दत दी लोड है बहुत ही जुनून दी लोड है ताहीं ओ जादू जगाएगा पैशन मतलब कुछ होर सोचना ही नहीं सिर्फ इस वीच महारत हासल कर ले कि कि करना चाहिदा है इस बारे भी आप अगल बात करांगे जी अब मैं पुछना चाहांगी कि तुसी जड़ाय शुरुवात वाड़ी किस तरह होई अभिने वाले पासे किस तरह तुसी एक्टिंग वाले पासे आगे अपने जीमन तो थोड़ी जी शुरुवात तुसी करो जी जी अबिने यात्रा दी कल अज करांगी ता सब तो पहला ता मैं एक कहना चाहांगी कि मैं कोई स्टार ने पर मैं एक कलाकार है ते एक कलाकार ही मैं बढ़ना चाहाए सी मेरा जनम पेंड सावा जिला हो श्यार पर छोया वैसे तो मेरा पेंड जो पेका पेंड अबढ़ेस रहा है लेकिन मेरे जो फादर सन ओं सो अंसोलिडेशन ओफिसर सन ते उनना दी अलग अलग थामा ते ट्रांसफर होंदी रहंदी सी ते असी फैमिली उनना दे नाल ही चोना दी जड़ी पोस्टिंग सी ते मेरा जनम होती होया और मेरी पडाईवी अलग लग शहरा वीच होई जिती जिती होना दी ट्रांसफर होंदी गई जिवें नूरपर, जीन, अबोहर, मलोट, लुद्याना, बठेंडा, इस तरह में दस्वीं किती, फिर ग्यार मी मैं ख कॉर्मेट को लोग शहर पर जोईन किता, लेकिन मैं कैना चानी कि साधे कर विच, साधी फैमिली विच किसी दा भी, एक्टिंग नाल दूर दूर तक कोई भी तालुक नहीं सी, पता ने कि में तोटी हुंदी नू भी मैंनू बहुत अच्छा लगदा सी रेडियो सुनना, मैं रेडियो सुन दी सी, उर्दू सर्वेस और बहुत सरे जलंदर रेडियो, फिर ब्लैक और वाइट टीवी आ गया था मैं मैंनो नाटक देखने बहुत अच्छे लग देशन, पाकिस्तानी नाटक और दूरदर्शन दे नाटक, दिल्ली दूरदर्शन दे नाटक, एस त मैं मैं बस पड़ी, और तो जलंदर दी और उते पहुंच के यह और मैं आवास ऑडिशन देता हूं और विच में स्लेक्ट हो गई, फिर उनने मैंनो नाटक अच ही सलेंड लियों, मैंनो ब्लाउं लग गे, उत हुमें काफी कुछ सिख्या, कि जिमें जे माई कहते है ते त अज़े बनतों माईक दे कुल रहेगी, वो कहेंगी हां हां का रही है, लंगा, ते फिर ओ, आंधे आंधे कहेंगी हो और की कार रही है इसी, मैं सब्चाते नो मेला, मैं ते कमन बेट चुब किसी, ति ए आंधे आंधे कहेंगी, इस तरह दी में बहुत कुछ बारीक्यां ज ज़ेड़े बच्चे या ज़ेड़े लोग एदे विच उमर दा कोई सीमा नी, कोई भी आके ऑडिशन दे सकता, ति बस फिर मैं दूरदर्शन चली गई, उत्ते ऑडिशन देता और उत्ते स्लेक्ट होगी, फिर एस मैं में में कर देयां, नालन निर पड़ाई होरी सी, फि फिर मैं एज अनॉंसर भी जलंदर दूरदर्शन ते अनॉंसमेंट्स कर लगी, और नालन मैं में पड़ाई भी कर रही सी, और नाली फिर मैं पंजाब उनिवर्स्टी चे एंफिल जोईन कर ली, ते इस तरह मैंनो महिने चे एक हफ्ते लियो बुलां दे सन, अनॉंसर वास बुलाई कर लेता, तो विच सिलेक्ट होगी, इस रवन गौर्रमेंट नौकरी मिल गई, पर मैं एंफिल नाल अपना वाईवा दे देता है, एंफिल भी कंप्लीट कर ले, पर इसना ले होया कि जोदो मैं नौकरी कर ले, ते मेरे कुलो अनॉंसमेंट, जो सी अनॉंसर दी नौकरी खुस गई, वो चली गई, उन मैं नाठकाच पीपाग नहीं ले सकती सी, क्योंकि मैं जिद्ध कह सकते हैं कि कैमरे दे पिछे कम कर ले, नौकरी कर ले सी, फिर मैं फाइलां विच गवाज गई, और उस विच मेरा ज़रा भी मन निसी लगदा, मैंनो इद्धा लग विच बोलो, ते बचिया नो थोड़ा ज्यादा अच्छी तरह आएगा, क्योंकि साड़ी देपार्टमेंट, जर्नलिजम और बच्चे काफी है गें दूसरे, अगर तो नूम है, हाँ, प्लीज, सॉरी करनो, जी, और उसके बाद क्या हुआ कि मुझी ऐसी लगने लगा कि म मेरे सी कुछ, मैरे सी मैंने कुछ खो दिया है, यह अब आलो में ही, और यहां में वो टेप्स होती थी, जिस पर हम रिकॉर्डिंग करते थी, प्रोग्राम रिकॉर्ड करते थी, वही लेकर स्टूडियो जाती थी, या लाइबरेरी में उसे रखने जाती थी, बस यही काम गया तो, और मैं बहुत उस चीज से बहुत परेशान और उदास रहने लगी, और अच्छा यह सब 85 में हुआ, 84 में मैंने जॉइन किया था, 84 के एंड में, दूरदर्शन, और तभी एक बात हुई, कि एक आरे सरंगीला करके कोई पंजाबी थे, वह पंजाबी फिल्में ब हाँ, आप एक रोल करोगे, हमारी फिल्म की शूटिंग चल रही है, रोखनी, तो मुझे हाँ, क्या चाहिए, मैंने एक रोपड पुषव दिए, और उसमें हीरन थी, शोबिनी सिंग और मुहमाद सदीक, जो सिंगर हैं हमारे पंजाब के, वो हीरो थे, तो मैं अपने लोगों ने देखी और बात पहली, और मेरे ओफिस तक ये बात आई, तो मुझे मैमो इसुट किया लिए, यह कहा गया, कि आप गौर्मेंट जॉब में होते हुए, बाहर प्राइट कहीं भी काम नहीं कर सकते हो, तो जो मेरा जो खुश था न वो बुझ गया, बिलकुल, ब बात फिर क्या हुआ, मैं ऐसे जॉब करती है, करती है, और फिर 1901 में, मेरी फ्रेंटी सिंगर हैं, जो सर्वजीत, उनके कोई दोस्त थे, वो एक फिल्म बना रहे थे, बदला जटी दा, तो अब मेरी जो फ्रेंड है, सर्वजीत, उसे पता था कि मेरे अंदर कितना पैशन उसमें जो विलेन है, हमारे मेन, उनकी वाइफ का रोल है, तो क्या है, आप उनको पूछो, उन्होंने पूछो, और मैं खुशी-खुशी, वो भी करने चलीगी, मैंनका देखा जाएगा ओफिस, छुटी लेकर चलीगी, फिर जब वो फिल्म रिलीज हुई, बदला वो तो बहुत हिट फिल्म थी, तब मेरे अफिस में पता चल गया, फिर मुझे मेह मोईश हुआ, तो फिर मेरा मन बहुत बुझ गया, कि मुझे तो, मैं यहां फिट नहीं हूँ, मुझे तो एक्टिंग ही करनी है, मुझे तो एक्टिंग ही करनी है, ऐसे करते-करते, मैंने दस साल वहां गुजार दिये और एक दिन आया 94 जब मैंने ये फैसला ले ही लिया कि जिन्दगी तो एक ही है मौका तो एक ही मिलना है अगर मैं ऐसे ही जॉब करती गई करती गई ऐसे ही अपने आप में वो परेशान रहती रही तो ये मुझे एक बार तो ये फैसला लेना ही है सु 94 में मैंने जॉब बिल्कुल नहीं छोड़ी मतले एक लंबी चुटी ले ली बहुत सारी चुटियां थी मेरी अच्छा में वो लेकि तो पहले में कैनेडा चली अपने मामी डैडी मेरे माबाप वहां थे मेरे भाई बैन सब वहां जा चुके थे मैं अकेली थी इंडिया से मिलने जाने का एक कारण ये था कि मुझे सबसे पहले 84 में वो लोग जब कैनेडा गए थे तो मुझे वीजा नहीं मिला था उन सबको वीजा मिल गया था फिर 89 में जब मेरी छोटी बहन की शादी हुई तब मैंने कैनेडा के लिए वीजा अपलाई किया था तब भी में की मैं क्यों नहीं कानेडा जा काँ मैं था फिर मैं फिर उचार जनलेक छोटने का फैसलाब ले लिया never ही ने तो मैं उनसे जब भी बात करती थी कि मैं तो छोड़ने वाली हूं जोब मैं लंबी छूटी पर आई हूं और इसके बाद तुम मेरा वहां पे रिसाइन ही जाएगा मैं जाओंगी ने तो मेरे ममी लड़ी यही कहते थे कि अब लगी लगाई नौकरी गॉर्मेंट नौ पाते उनको यही होता अपने हस्बंड से पूछो तो मतलब वो ऐसे बात आदूरी छोड़ देते थे और जब मैंने अपने हस्बंड से पूछा उनको वो तो जानते ही थे कि मेरे अंदर कितना है एक्टिंग का कह सकते हो कितना पैशन है तो उनने यही कहा कि हां यह तो एक चोटी सी टेरिकरी है जहां तुम लगी पड़ी हो वहां एक बड़ा तुम्हें एक बड़ा प्लेटफॉर्म मिलेगा बॉम्बे में और तुमारे अंदर है वो तो तुम आ जाओ लेकिन तुम्हें नौकरी का मोग छोड़ना पड़ेगा तो इस तरह से उनके उनकी होंसला आफजाई से उनके साथ की वज़े से मैंने वो मेरे अंदर जो फैसला था वो कूरी तरह ले लिया और 95 में मैं बॉम्बे आ गई और तब से लेके अब तक 24-25 साल होने को आए हैं मेरी यात्रा यहां बॉम्बे में रही है लेकिन मैं यह कहना जाती हूं कि एक बार भी आपको उसमें मिलती है फिर आप कभी यह नहीं सोचते कि अरे वो क्यों छोड़ा या वो क्यों बलकि कभी ख्याल आता था यही आता था रे क्यों मैंने वो वेस्ट कर दिया वो इतना लंबा टाइम 10 साल तभी आ जाती तब और भी मुझे अच्छे-च्छे मेरी पहचान ब क्योंकि अब जो मैं काम कर रही हूं उस सवाल यह नहीं कि इसमें कितनी सफलता मिली मैं मैं स्टार बनी या नहीं या मैं कि बात यह है कि आपको इसमें खुशी मिल रही है आप रोटी अपनी कमा रहे हो और आपको अच्छा लग रहा है जब आप रापको सोते हो आपको य कि यह राहत मिलती है कि आपने जो दिन में किया, जो काम किया, वो सही किया, यह अफसोस तो नहीं होता, कि जैसे मुझे वहाँ होता था, हमेशा मुझे वहाँ हर रोज यही ख्याल आता था, कि गया आज का दिन भी उदास करके मुझे, एट लिस्ट वह ख्याल मुझे यहां नहीं आता था, ना आया और ना देनी लगता कभी आएगा, क्योंकि यहां इस परफेशन में यह परफेशन मेरी च्वाइस का है, तो इसलिए मैं इसमें खुश हूँ, जो में करेंगा, जैसे आपने कहा कि अब जो है, आपको बहुत ज् इस काम से, इस काम से साटिस्फेक्शन मिले, उससे बड़ी बात कोई नहीं है, ठीक है कि हमें अपना जीवन निर्वा के लिए कुछ पैसे की जरूरत तो होती है, लेकिन अगर जैसे आपने बताया कि आपने काफी लंबा समा जो है, रेडियो टीवी में काम किया, लेकिन लेकिन वहाँ पर यही लगता था कि कुछ क्रियेटिव नहीं हो पा रहा, मतलब पूरा दिन जो है, वो फाइल हैं इधर से उधर उधर से इधर ही रख रहे हैं, तो उसके कारण जो है, क्योंकि जैसे आपकी बात से समझ में आ रहा है कि दो बेडियों पर आप सवार होकर क तो आपने मतलब जिन्दगे में इसतना का एक बड़ा कदम उठाना जो है, मुझे लगता है ये पैशन के लिए ज़रूरी हो जाता होगा, जो आपने है, कि अगर आपको पैशन पूरा करना है, तो उसके लिए आपको लगे लगाई, जैसे हमारे है तो यह है कि अगर सरका सारी नोकरी लग गई है, तो मतलब आप निश्चिन्त हो जाओ पूरी जीवन के लिए, रेटायर्मेंट तक, इवन उसके बाद भी जो है, तो बहुत सारे लोग मुझे लगता है कि बहुत कुछ चाते हुए भी, जब एक पर्मनेंट जॉब हो और वो भी सरकारी हो तो उस को छोड़ने का इतना बड़ा कदम उठाने से डरते हैं, लेकिन आप ने वो कदम उठाया और तभी आपने पहचान बनी और आप TV फिल्मों में पहचानी जा रही हैं, तो अब फिल्मों का जो सिलस्रा शुरू हुआ, तो कैसी-कैसी फिल्में, कैसे-कैसे कलंकारों के साथ उस बारे में बताईएं. तो उस एज में आके, यहां आके स्ट्रगल करने, अपने लिए जगे बनाने, वो मेरे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था, और उन दिनों ही, मेरे हस्बेंट भी यहां पहले वो पंजाब में पतरकार थे, और वो भी पतरकारी के ही सिलसले में बंबे आया करते थे, और शायद यहां फिल्मी लोगों को देखकर या उनसे मिल मलाकर, उनके अंदर भी यह हो गया कि मुझे डारेक्टर बनना है, तो वो भी स्ट्रगल ही कर रहे थे, तो मैं भी स्ट्रगल कर रही थी, तो अब यह क्या होता है कि अगर तो आप बहुत छोटी एज बे आओ, तो आ I am too young, मैं अपने आपको समय दे सकती है, और दूसरा होता है कि आपको financially help है, आपको कोई कह रहा है कि तुम अपने आराम से अपने, अपने according की struggle करो, जो तुम्हे रोल्स चाहिए, चाहिए ओ लीड हो जा बहुत अची रोल्स, वो जब मिलेंगी तब ही करो और तुम्हे वो भी नहीं था, क्योंकि वो भी struggle कर रहे थी और मैं भी struggle कर रही थी, अब ये वो वाली बात ही कि अपना दो मेर उस जावांगेता मना वो कौन वी, वो वाली बात ही, या तो वो कोई काम करे या फिर मैं करूं, तो वो करने को तयार नहीं थे, तो फिर मैंने ही, मैंने क्य करना शुरू कि और मैं तो बैठने वालों में से नहीं थी आराम से बैठने वालों में से नहीं तो मैंने डबिंग करना शुरू कर दिया तो रामना शागर की यहां जा कर मैं वह भी मेरे लिए एक नए ही उन में बैठके भी मैंने वो करना शुरू कर दिया क्योंकि वो स्टूडियो में कैसे बोलना है माइक के आगे कैसे वो सम मुझे एक तो अकर्शक भी लगता था और सेकर्ड मुझे उससे पैसा मिलना था जिससे मेरा खर चलना था और तम मेरी बेटी भी 9-10 साल की हो चुकी थ क्योंकि उसकी घर में देखवाल कॉन करेगा हम मैं तो यहां आकर जैसे कहते हैं समंदर में उतर गई तैरने के लिए तो उसके खर्चे भी थे उसको होस्टल की फीच यह वो सब तो मैंने खूब डबिंग की फिर मुझ जब उन्होंने में देखा कि यह करेक्टर भी कर सकत कर लेते हैं लेकिर यहां आकर फिर यहीं पर डबिंग आर्टिस्ट ढूंगते हैं क्योंकि पंजाब से उन्हीं आर्टिस्ट को कौन बुलाएगा तो मैंने पंजाबी में बहुत सारी डबिंग की हिंदी में बहुत सारी की और साथ साथ मैं एक्टिंग के लिए करने लगी और फिर मैंने यह नहीं देखा कि मुझे बड़ा रोल मिले या कोई बहुत अच्छा रोल मिले छोटी छोटी रोल हाला कि मैं सोचके तो बहुत बड़े बड़े सपने लेकर ही आता है जब भी कोई एक्टर आता है वांबे में लेकिन घर के हाला आप वह सब, वह जब अलाऊ नहीं करते तो फिर आप कैसा भी जो भी काम मिलता है, चाहे को दो सीन्स हो, तीन सीन्स हो, कोई भी रोल हो, फिर वो मैंने सब करने शुरू कर दिये. उन दिनों में एक जिनको कहा जाता है B-grade इसलिए कहा जाता है कि बहुत बड़े-बड़े नामी एक्टर नहीं होती थी, उसमें स्टार नहीं होते थी, वैसी फिल्में बनती थी, जैसे सत्नामक और हिरुन थी, सपना चौदरी और दुर्गेश्ट, ये सब हिरुन थी, उन फ घर की बेटी फ्ला, बहुत सारी फिल्में वो की, और सासात में और भी जगे, उन तिनों सोशल मीडिया नहीं होता था, इंटर्नेट नहीं होता था, तो क्या करते के एक बार पोर्टफोलियो बना कर, वो पोस्ट कार्ड साइस की, खूप सारी फोटोस लेके, और स्टिकर बना कर पीछे अपना नाम, एज, हाइट, और आपने क्या क्या किया, एक्स्पीरेस, वो लिखे रात को मैं वो चिपकाती थी, फोटोस के उपर, और फिर दिन में जिस दिन शूटिंग नहीं होती थी, मैं ओफिस ओफिस में जाके वो अपनी फोटो, कास्टिंग बना करते थी, बस एक ओफिस होता था, ओफिस में एक प्रड़क्शन मैनेजर होता था, और वाकी डारेक्टर, पूदूसर वो तो मिलते नहीं थे, लेकिन वहां जाके हम रिसेप्शन पे या कहीं भी वहां ओफिस में पहुचा देती थी, मैं अपनी फोटोस जगे-जगे मतलब बॉंबे में रहते हुए मैंने पंजाबी एक दरजन से ज्यादा पंजाबी फिल्में की, एक दरजन से ज्यादा हिंदी फिल्में की, और कुछ दो दरजन से ज्यादा पंजाबी सीरियल्स किये, क्योंकि तब यहां पर एक लिशकारा चैनल आ गया था, जी टीवी आ और एड फिल्म में बहुत सारी की, वो तो चार-पांच दरजन से भी ज्यादा एड फिल्म में की, तो इस तरह से मैं काम करती गई और इस तरह से मेरी यात्रा चलती गई और अभी भी चल रही है, लेकिन जो ये है कि जैसे आपने कहा कि आपको जो रोल मिलता गया आप लेती अगर जैसे हमने भी सुना है, बहुत बार जैसे लिट्रेचर में भी पढ़ते हैं, कि जो यहां फिल्म इंडस्टी में आते हैं कि मुझे तो हीरो यही बनना है, मुझे तो यही बनना है, तो उमध डल जाती है, रोल नहीं मिलता, तो उसके बाद को कम्प्रमाइज करना प हो जाता है कि इतनी लगी लगाई जब आप सरगारी नोकरी छोड़ कर आ गए है, तो आपको अब जिस पैशन के लिए आप आएं तो अब यहां से वापिस कहां जाएंगे, यह बात भी हो सकती है, तो यह है कि मतलब जब इस तरह के काम, छोटा मोटा काम आपने तो किया, तो आपको यह लगा कि मुझे लीड रोल नहीं मिल पाया, ओ, आपकी यातर में तो यह सही लग रहा है, लेकिन कई लोग नहीं कंप्रोमाइज करते, तो फिर उनका कैसे वो होता है, आपके हिसाब से क्या सही रहेगा ज्यादा, जैसा कि मैंने कहा देखिए, अगर तो आप पहले सब से पहले आपको अपने आपको पहचानना पड़ेगा, कि आपको कौन सा क्या करना है, अगर आप में, अब वैसे तो यह भी बात है कि अब वो चौकलेट चेहरे जैसे पहले थे, कि आपको धरमेंदर जैसे खुबसूरत होना है, तब ही आप हीरो बन सकते हैं, वै इसमें अगर hero खुबसूरत भी नहीं है, वैसा he-man भी नहीं है, तो भी वो hero बन सकता है, जैसे अभी अभी अभी, मैंने थोड़े दिन पहले एक film देखी, वाइट टाइगर, उसका जो hero है, अदर्श गोरव, जी, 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 आपने भी लगना, आपने भी देखी है, मैंने द मैं कि आपको, पहले तो ये, आप में वो ability है, आप में वो quality है, वो quality से अपनी पहचानने है, अपना talent पहचानना, कि आपको क्या बनना है, अगर आपको hero बनना है, lead roles लेने, तो आपको time देना पड़ेगा, और उसके लिए आपको कुछ ना कुछ अपनी financial help के लिए कोई ना करो, मैं बहुत सारे offices बें, बहुत सारे casting directors के पास जब बैठे होते हैं, या audition दे रहे होते हैं, वो camera के सामने जाकर भी बोलते हैं, I am looking for a lead role, तो that's good, आप में वो confidence है, और आप वो डूंड रहे हो, तो वैसा बनो, करो वैसा, और वैसी ही training लेकर आओ, सबसे बड़ी बात है, आपको training लेकर आना बहुत जरूरी है, जैसे मैं मैंने कुछ training नहीं लेकिन कहीं न कहीं मैं दूरदशन में camera का, camera को face करती थी, रेडियो में mic को face करती थी, तो कहीं न कहीं मैंने कुछ सीखा था वहां से, जो मेरे आगे काम आया, तो अगर को फ्रेश लड़का या लड़की यंग एज में 20, 21, 22, 25 जा 30 से पहले पहले आकर lead role करना चाता है, तो वो खली इसी तरह से ना आ जाए कि बस मेरे में अंदर है तो मैं मुझे बनना है hero या heroine, उसके लिए थोड़ी training भी लेकर आना जरूरी है, अपने आपको पहचान कर और अपना एक पूरा plan करके, कि अगर मैं एक, दो साल या तीन साल अपने आपको देता हूँ या देती हूँ वहां पर, समय देती हूँ, तो उसके लिए मैं है और मुझे आने जाने के लिए convince के लिए पैसा भी चाहिए, खाने के लिए भी चाहिए, उसका थोड़ा सा परबंद करके अगर वो आता है या आती है, तो that's really good, तो एक तो वो सब plan करके ही आना चाहिए, यह नहीं कि जैसे वो पुराने hero के बारे, heroes के बारे में सुनते है कि अरे मैंने train की टिक ली, मेरी जेब में 20 रुपे थे, फिर मैं वहाँ चने चबाके गुजारा करता था, फिर किसी की नजर पढ़ गई मेरे पर, उसने में अब वो सब बाते नहीं रही हैं, जो मैं देख रही हूँ, अब किसी की बाती है, उसमें सचाई रही, या वो सिर इतना रही हैं, इतना कुछ प्रफेस्शनल हो चुका है, इतना कुछ है रही है, कि अब किसी के पास समय नहीं है, वो एक नए लड़का या लड़की को तैयार करे पहले, कि अरे महीं इसको ह obey हिरोण बनाना है, तो इसको डांस ट्रेइनिंग भी दो, इसको एक्टिंग की आते हैं सब तो उसी तरह से ही आना पड़ेगा लड़के लड़कियों को यह नहीं कि बॉम्बे की चका चॉन देख लेई या चमक धमक देख लेई या पुराने हीरोस के वो सब इंटरव्यू पढ़ लिए तो अब नहीं है बहुत समय चेंज हो चुका है यह नहीं जैसे यह नहीं हैं फिल्में भी बल्न रहु है रिजिनल बीबहुत है और मैंने तो यह भी देख धो है जिब हम जैसे कोई रेयल्टी शो मेंग गरा देकिते हैं तो सिंगिंग है यह डांसिंग वगरा का है तो लो जो तीन महेने का या चार मीने का जो भी समा है उसमें कुछ को तो वो आस्मान के ओपर चढ़ा के रख देते हैं राइब बल्ले बल्ले होगी अदे वर्गा ते कोई है यही नहीं जी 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 तो फिर उसके बाद वो जो है वो बंदा भी यही सोच रहा है जो बच्चा है पार्टी स्पे होते हैं तीन मीने बाद, चार मीने बाद ग्लैम्मर के तो आज-खल तो आपका तो कईयों से वास्ता पड़ता होगा इस तरह के तो ये वी इसमें कितनी सचाई होती है कि सच में इतना किसी में टैलेंट भर है कि लोग जो है मतलब उसको असमान पे छड़ाते हैं वो सची होता है क्योंकि आप टीवी में भी रही हैं फिल्मों भी भी हैं क्योंकि मुझे तो ये सारा ना स्क्रिप्ट सा लगता है कि इतना कुछ वो हो जहां बंदा फेमस भी हो और उसको पैसा भी मिले जी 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 जो है ना एक सचाई बन चुकी है तो मैं यह चाहती हूं कि अब जमीनी स्थर पे क्या हुर रहता है आप उस बारे में हमारे विद्यार्थियों को जरूर बताएं जी यह जो रियालिटी शो चल रहे हैं कोई हो जाहिं, इंडियन आईडियल सारे गामा, डांण्स इंडिया डांट्स ये वह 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 उसमें कोई शक नहीं कि वह बचचे सब बहुआ टेलेंटिक होते हैं क्योंकि वह तो हमें हम देख भी रहे हैं उसमें तो कोई जूट नही है कि सच में बहुत अच़्ा डास कर र प्रोग्रम चलाना है ना वो तो यह सब करें कही बार तो कोई-कोई बादा भी करता है कि तु मेरे साथ गाएगा मैं तुम्हा जान दूँगा ही में जैसे ऐसे भी कह देते हैं लेकिन कितनों को चांस देगा वो तेकर आप एक्जैक्टली हां क्योंकि बहुत सारे सिंगर्स ह हैं और यहीं नहीं कि हिंदी में महराथी आप चैनल खोल को देख वहां भी रियालिटी शोज चल रहे हैं पंजाबी खोल कर देखो वहां भी चल रहे हैं तो कितना डेलेक्ट है तो फिल्में तो उतनी ही बनेंगी ना लिमिटेड और ओलेडी सिंगर्स हैं यहां तो इस कर मताये कि अगर मैं जीत गया या अगर मेरी बहुत आरीफ हुई तो मैं ही स्टार बन जाओंगा मुझे काम की कोई कवी नहीं रहेगी ऐसा नहीं होने बाला उसके लिए यह करना चाहिए कि आजकल और बहुत सारे जो है यूट्यूब्स पे पहुत सारे आप प्रोग्राम चल रहे हैं आप अपना एक अपनी एल्बम बना लीजिए आप उसके बाद मैं यह कह रही हूँ वो थोड़ा फेमस होने के बाद या फेमस नहीं होने के बाद पहले भी आप ऐसा कर सकते हो आप अपने आप में सिंगिंग का है बहुत जादा तो आप एक गाना रिकॉर्ड को अपने वी आप को एक अलुबम अपनी बनाईे यह एक ही गाने की अलुझ को साथ गाने की रिकॉर्ड .-कॉर्ड करने साथ गानों में ही एक्टिंग भी करने है ऐसा नहीं एक गाना भी अगर वो गाना लोगों को बहुत पसंद आगया बहुत सारे लिजुज मिल जाते तो आपको फिर आपको दूसरी वीडियो बनाएए फिर तीसरी बनाएए आप अपना एक प्राइवेट चैनल खोल सकते हैं यूट्यूब पे उसके लिए भी अगर आपका बहुत ज्यादा वो सब्क्राइब करते हैं बहुत ज्यादा सुना जाता है तो उससे भी आपको एक फाइनेशली हेल्प भी हो जाती है आपको पैसा भी आता है और आपका जो आपको सेटिस्फेक्शन भी मिलती है कि मेरा गाना बहुत सारे लोग सुन रहे हैं या मेरा डांस बहुत सारे लोग देख रहे हैं तो ऐसा भी हो सकता है और कहीं न कहीं और साथ-सात में अगर कर भी कर सकते हो लेकिन अगर आप Bombay आ जाते हो तो साथ में मिलना मिलाना भी चाहिए जाकर मिलिए बहुत सारी music directors हैं film directors हैं उनको अपना गाना सुनाए अपनी वो album दिखाए तो आगे चांस मिल सकते हैं लेकिन सिर्फ उनी पे निर्वर होकर नहीं रहना चाहिए मेरे यह मतलब हो कि प्रोग्रम वालों ने आपको सर पर चड़ा लिया आपको ट्रॉफी दे दी और बस अब आप घर पर बैठके वेट करो कि बहुत सारे डारेक्टर साइंगे बहुत सारे म्युजिक डारेक्टर जांगे आपको हो सारा काम देगा या फिल्म में मिल जाएंगी यह गोगा वह आप अपनी तौर पर महिनत करते रहें मेरा मतलब हैprises तो जैसे आपने का कि आपने मतलब कई चोटे चोटे भी रोल किये बस यह तो वैसा ही रहता है, जैसा हर किसी भी फिल्ड में हो सकता है, यह सिर्फ फिल्बी दुनिया के पे ही लागू नहीं है, लेकिन बहुत आम तोर पे, क्योंकि हर आर्टिस्ट के बैक ओपाइंड में यह होता है कि एक आर्टिस्ट को एक अच्छा इंसान भी होना कुछ नहीं है, लेकिन उन्होंने अपनी एक सीमा बनाई होती है, एक अपना दायरा बनाया होता है, वो अपने दायरे में रहते हैं, वो आपको हाई हेलो करेंगे, आपसे अच्छे से बात करेंगे, अच्छे से काम करेंगे आपके साथ, लेकिन अगर हम यह सोचें कि वो ह इन्तकाम है म Lydia का पहले कि बात है इंतकाम, उसमें मेरे बहुत लुंबे डायलग थे पुलिस स्टेशन, पुलिस स्टेशन का सीन था और मैंने बहुत लंबे डायलग बोले और मनोज बाजपाई वहां बैठे हुए थे, वो सीन में नहीं थे, लेकिन ऐसे साइड में बैठे हुए थे, मेरा किसी और के साथ था, डायलग, तो उन्होंने मेरे लिए ताली बज़ उनको इतना अच्छा लगा, तो जब भी मैं कभी उनने देख उसके बाद तो मुझे कभी मौका नहीं मिला उनके साथ काम करने का, तो अच्छा, कहनी के मतलब वो आपके लिए ताली भी बजाएंगे, आपको प्रकसाहित भी करेंगे, लेकिन आपके लिए, कहीं और आपक करें, आप उंगली पकड के साथ में लेके चलें, ऐसा नहीं, ऐसा मत सोचिए, ऐसा नहीं होगा, बस हाई हेलो वो करेंगे, हाई हेलो आप करो, आपको एप्रिशेट करेंगे, आप उन्हें एप्रिशेट करेंगे, बस उन्होंने अपने एक दाइरा बनाया होता है, जिसस इसे बड़ा होना है, क्योंकि शायद उने भी मालूम होगा कि अगर जरा सी हमने फ्री हुए, तो यहां पर उंगल पकड़ने वाले पॉंचेर तक पोहन जाएंगे, तो इसे भी हैं, इसे भी हैं अपना एक दायरा बना लेते हैं कि हम जो हैं, सिमट के रहें, तारीफ करें, क इसा नहीं होगा, वो अपने ही लेवल का देखेंगे, कि अब जैसे मेरे जैसे हैं, स्पोर्टिंग क्रेक्टर जिन्हें कहा जाता है, हम भी और जो बहुत बड़े स्टार नहीं हैं, मालो, तो बहुत बड़े के जो स्टार नहीं हैं, सिर्फ कला का रहें, तो हम भी अपने डिन का एक 気engainkनी होतीकर वालकुर commentワ Lupita इस सब्सकाइट कर से कुरिए इस में कर्णा ने का आगर सथाथ है नशाल में आगी जो वी उनमी इत्वाथ पाते हैं वह। साथ गुलती मिलते नहीं, वो अपने दाइरे में रहते हैं, और हम अपने दाइरे में रहते हैं, इसी तरह बड़े स्थार अपने दाइरे में रहते हैं, तो इस तरह इसा नहीं है, सबके लिए, सबका एक-एक बस understanding है, कि उसने ये काम करना है, और उनके साथ बैठना है, इनोंने ये काम करना है, इनका अपना ग्रूप है, इस रहे से काम कोता रहता है, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है. तो ऐसे भी होता है, कि जब आप स्ट्रगल कर रहे हैं, तो जैसे अभी पीछे टीवी पर किसी का इंटर्व्यू ही सुना था, कि मतलब कहीं पर रोल की बात हुई है, तो जैसे हम तीन-चार फ्रेंड्स रह रहे हैं, मुझे याद नहीं आरा किस आर्टिस ने पीछे बताया पर है, तो चरिय पर कि हम चारों जा रहे हैं, वहाँ पर लेकिन बता, किसी नहीं रहे, तो भी ऐसा ही होता है, कि मुझे वो रोल मिले, तो इस तरह का भी होता होगा, कि ए कि दूसरे को काटना, कि मुझे रोल मिल जाया, या मैं वहाँ पहूँ या इसको मत बताहूँ, नहीं बताएं कि मैं भी shortlisted हो गई हूँ, तू भी हो गई है, तो फिर जब selection हो जाती है, तो भी लगता है कि अरे यार अभी होने दो, थोड़ा return में contract होने दो, अभी से बताएंगे तो कहीं गडबड ना हो जाए, वो कहीं अपना ना कोई phone कर दे, कि अरे नहीं नहीं, उसके पास तो dates नहीं होती, वो कर लेती है, contract कर लेगी, हाँ कर देगी, लेकिन आएगी नहीं, तो इस तरह के ये तो है, ये तो एक दोड़ है, जिस विंदर जी, ये दोड़ में सब लगे पड़े हैं, थोड़ा थोड़ा तो हम इनसान हैं, करेंगे ही, इतने भी धर्मात्मा ब किसी को नहीं कारती, बलकि कई वर तो ऐसा होता है, जब मुझे कोई रोल मिल जाता, तो मैं कैते हो, अरे यार, उसको नहीं मिला, वो क्या सोच रही होगी, उसको नहीं मिला, वो भी थी ना, उस तिन उसने भी audition अच्छा दिया था, मेरे मन में ये विचार आता है, वो सब किसी और के भी मन में आता हो, तो ये दोनों तरह की भावनाएं चलती है, ये भी कि, अरे उसको नहीं मिला, मुझे मिल गया, या इस तरह की भी, जब उसको मिल जाता तो भी लगता है, यार, मेरी तो किसमत ही ऐसी है, मुझे नहीं मिला, देखा, कितना अच्छा audition दिया था तब तो वो कहा रहे तो वाओ, I got it, whatever I got it, तब तो ऐसा कहा था, like that, तो ये भावनाएं दोनों तरह की चलती ही है, इनसे तो गुजरना ही पड़ेगा, तो ये चलता रहता है बस, तो कुछ ऐसे और खटे मिठे अनुवव जो बहुत अच्छा भी लगा हो, बहुत बुरा भी लगा हो, कुछ इस तरह का आप हमारे से शेर कीजिए, कोई यार्गार कोई रोल है, कोई ऐसा अनुवव हो है सेट पर, या कहीं किसी फिल्मीक अलाकार के साथ, या जहां बहु का भी लगा हो, कुछ इस तरह का भी, आप बताईए, बुरा लगने वाला तो मैं ये कहूंगे कि जो मुझे शुरू-शुरू में आके, जो मुझे फेस करना पड़ा, लेंग्वेज के लिए, क्योंकि देखिए, अगर आप 35 साल की उमर तक, एक ऐसे सूबे में, ऐसे स्ट पड़ रहे हो, आउंसमेंट्स में पंजाबी में करते रहे हो, पंजाबी नाटकों में, पंजाबी सीरियल्स में ही काम करते रहे हो, पंजाबी में लिखते रहे हो, पंजाबी में बोलते रहे हो, तो आप आगे हो हिंदी में काम करने, हिंदी तो आप बोल लोगे, फिर भ हो लेकिन सामरे डारेक्टर आपको जब तोकता है न सब के सामने तो यह मुझे अनभव जो शुरू शुरू में करना पड़ा तब ऐसा होता था कि जब वो सारे भरी सभा में कह सकते हो पूरे सेट पे इतने सारे आपके साथ हो और सह कलाकार हैं और टैक्नीशियन्स हैं यह सब सुन रहे हैं और आपका डारेक्टर आपको टोक देता अरे कुलबीर जी पंजाबी टश चाहरा है आप क्या बोल रहे हो दर्वाजा नहीं दर्वाजा जिंदकी यह तब लगता है तब ऐसे लगता था मुझे कि बस यह धरती फट जाए और इस में मैं बस यह क्या मेर मैं क्यों कमी है यह मैं क्यों नहीं इसको कर पा रही है कैसे मैं यह फिर मैंने इतना उर्दू उर्दू के लेकर पढ़ना शुरू किया कहा कहा नुफता लगेगा कैसे उर्दू बोलनी है कैसे कैसे इतनी मैंने प्रैक्टिस की इतनी मेहनत की मैंने यह नहीं सोचा कि मैं मै पूसल कि उसके उपर, कि मैंने उर्दू सोशी की है यह तो था, ना कि हिंदी के सीरियल करते हुए कभी उर्दू की लाइन आगे तो उसमें टोका डारेktor ने फिर मेंने जो खालिस उर्दू के सीरियल्स थे जैसे फनहा जैसे शक्ती शिक्वा फिर कृष्मकूर के साथ मैंने एक सीरियल किया था यह सहारावन चैनल पर आता था, कृष्मा दा मिरिकल ओफ डेस्टनी, यह कृष्मा पुरकी चाची का रोल किया था, और ज्यादा तर मेरे और उसके ही सीन सोते थे, तो वो प्योर उर्दू में था, बलकि वो कहीं बहुत रटक जाती थी कृष्मा, कहती थी मैं सही बोल रही हो, सही बोल रही है, तो मेरे में फिर वो बाद में मैंने वो confidence तब आया, जब उसमें मोहारत हासिल कर लिए, लेकिन पहले वो जो एक फेज रही न, जब आपको डारेक्टर बार-बार टोक देता था, कही एक जगे नहीं कही बार हुआ है तो तब मुझे बहुत बुरा लड़की, कोई यंग लड़के-लड़कें जो सुन रहे हैं बच्चे, उन में से अगर कोई एक्टिंग को अपना करियर बनाना चाहता है, तो वो पूरी तैयारी से आए है, आज कल देखिए आपके दिली में इतने अच्छे-च्छे स्कूल ऑफ ड्रामा है, नौइडा में भी एक एक एक्टिंग स्कूल खुला है और बहुत सारे एक्टिंग स्कूल खुल गए हैं, तब हमारे जमाने में तो होते ही नहीं थे एक्टिंग स्कूल और रंगमंच है, रंगमंच को ज़रूर जोइन करना चाहिए, वहां से आप बहुत सीखते हैं, आपको लेंगूज का सामना नहीं करना पड़ेगा कि आपको लगे कि यार मैं तो बस मरी जाओं मैं क्यूं क्यूं एक्टिंग कर रही हूं like that फिर ऐसा नहीं हो तो पूरी तैयारी के साथ आए पूरी लेंगुज़ी सीखे अपनी मातर भाषा तो सी बोलते ही हैं वो तो गूदी लेकर उसके इलावा भी जैसे उसके इलावा मैंने केसरिया बालम आवो मारे देश एक मैंने सीरियल किया उसमें बुंदेल खंडी बोली फिर हर्यान भी बहुत सारी स्टोरी की इसमें हर्यान भी तो आपको जितनी भी आप लेंगुज़ी सीख सकते हैं उसी की फिर आप आगे बढ़िए फिर आप आईए मैदान में कि अब तो कुछ भी बुलवा लो सब के ऐसी की तैसी मैं सब बोल पाऊंगी मैं सब बोल पाऊंगा ऐसा होना चाहिए है लब यह कि आप जो है यह ना स सोच लीजिए कि मैं अब मुझे सब आगया मैंने इतनी फिल्मे कर लिए इतने सीरे कर लिए खुद के लिए खोल के रखी आपने आपको कि कहीं से भी कुछ सीखने को मिलता है या कोई टोकता है तो उसमें भी हम यह जानने की कोशिश करें तो मुझे लगता है कि अन्जू सब्सक्राइब कर लिए तो लेकिन जो लेखन की तरफ जो रुजान हुआ आपका वो कॉर्ण सी प्रेरना थी जो आपको जो लेकर लेकर अच्छे साहितेकार के रूप में जो है अपने आपको स्थाफित भी किया थैंक यू वेरी मच आपके इंशब्तों के लिए जैसा कि मैंने काई, एक्टिं का हमारे घर में, हमारे खांदान में, कहीं दूर दूर तक किसी का क्या नाता नहीं था ना मेरे माईके में, ना संसुराल में, किसी कभी ने, लेकिन जो राइटिंग का था, वो मेरे माईके में था, वो तो मुझे अपने घर से ही मिला, जैसे ज़ मैं छोटी सी थी, शायद आट-नौ साल की थी, तो मैं देखती थी कि मेरे दादा जी, जो की बहुत बड़ी विदार थी, इन्टो का बट्टा था उनका, तो वो रात को बैठके अपने एक बड़ी सी लंबी सी वही खाता लेकर उसमें लिखा करते थी, कि हिसाब किताब तो लिखना ही था, इसके इलावे वो डाइरी लिखा करते थे, वो लिखते थे आज कौन-कौन मिलने आया, कौ पुछते थी उने कि बापुजी क्या लिख रहे हो, बोलते थे डाइरी लिख रहा हूं, तो फिर पढ़के सुनाते थे, और तब लाइट ने थी घर में, और काले रंग का गोल एक दिया होता था, उसकी लोग में वो लिखा करते थे, तो ये मुझे एक तो बहुत आकर्श होती थी कि कविताएं, जैसे गुर्दास, राम, आलम, उनका फेवरिट कभी हुआ करता था, तो मैं जब भी पढ़ने बैठती थी, अपने चोबारे में हमारे होता था, वहां मैं जाकर बैठती थी, तो आकर मेरे पास बैठ जाती थी, और मुझे कहती थी कि कोई कविता प मुझे कविता पढ़ के सुना, तो उनको कविताहू का शॉता, फिर मेरे फादर साब कविता लिखते थे, उन्होंने इतनी कविताएं लिखी लेकिन उनोंने अपने लिट्रेचर संभाला नहीं और हमें भी नहीं तब अकल नहीं थी की उनके ठाद बार में पुछा थोस हो पर पढ़ने का बहुत था वह लिखती नहीं थी लेकिन नानक सिंग के नावल जस्वान सिंग कमल जी के नावल उसने कुछ नहीं था पढ़ना और मुझे वह एक दुकान में वहां एक रुपए की एक किताब मिलती थी जो कि आप दो तिन पर लेकर प्रमे तुझे उसमें क्या है पढ़के फिर हमें तहानी सुनाती थी इन विंद्न एक दृष्श की सुनाती थी तो यह सब देख देकर सुन सुन कर मेरे अंदर लिखने की इतनी वो फूई एक कह सकते हैं चेतना जागी और मैंने लिखना शुरू करते हैं और मैं 11 मी में ही थी जब मैं जब मैंने सबसे पहली कहानी लिखी सबसे पहले मैंने कहानियां ही लिखी, उसके बाद तो फिर मैंने कविताइं भी अब लिख लेती हूं, कविता कि मेरी एक किताब भी छप चुकी है, हौकी दी पटकन, अब दूसरी कर खरड़ा तयार है, जो की लॉक्डॉन मेंने पूरा तयार किया, वो भी में छप बादी, मैंने गीत भी लिखी हैं, कविताइं लिखी हैं, और मेन बैसे में कहानियां लिखती हूं, तो इस तरह से मैंने कहानियां लिखनी शुरुकिया, और मैं ग्यारवी क्लास में थी, जब फिर मेरी पहली किताब भी आगी, दाइरे, जो की दो लंबे नॉवलेट थे, उन दो मिलाकर मैंने एक किताब चपवाई, जिसका नाम था दाइरे, तो वो मेरी पहली किताब थी, उसके बाद फिर कवताओं की, फिर कहानियों की इस तरह से करते-करते, अब तक तो मेरी साथ किताबे हो चुकी हैं, अभी लॉक्ड़ॉन में मुझे बहुत फर-फर बैटने का किताब चुकी हैं, तो मैंने और बहुत सारी कहानियां लिखी हैं, और अभी अपना पूरा एक खरड़ा तैयार करके, आर्सी पब्लिशर्स को भेजा हुआ है, उन्होंने मुझे पीडिया भेज दिया है वापस की, इसका जो फाइनल आप चेक करके भी जो, जल्दी मेरी क किताब अब सामने आने वाली हैं नहीं, तो मैं एक बात और था, हांजी, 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 एक और, जैसे, क्या आप नहीं हैं, जो आपकी कहानियां है, जो आपको बहुत पसंद है, क्या उसी पर भी कोई फिल्म या चुब टेली फिल्म या कुछी इस तरह का, या सीरियल ह नहीं हुआ? तो लेकिन एक टाइम आया, जब मुझे लगा कि नहीं, एक लिखना जो है, फुल टाइम जॉब है, आपको उसके लिए बहुत टाइम देना पड़ेगा, मैं लिख कर, तब हम एंटॉफिल में रहते थी, यहां एक बांबे में प्लेस है, और वहां से, यहां जब आब हम य आधी रात तक लिखती रहती थी, मैं लिखकर लाती थी, वो सुनते थे, डारेक्टर और बाकी लोग बैटकर, पिर कहते थी, ऐसा करिए आप में इसका सीन चेंज कर दीजिए, यह लोकेशन अब हमारे पास नहीं रही है, और यह करेक्टर भी नहीं रहा, अब आप यह पा पूरा पोर्शन काट दीजिए, अब इंडिया वाला ही रखिए, इसको फिर से चेंज कर, मैं तो चेंज ही करती रहती तो, और फिर मैं आप एक्टिंग ही नहीं कर पाती थी, मैं वो लिखती ही रहती थी, आधी-ाधी रात तक ले, फिर मैंने लिखने से, मैंने का, मैंने के लिए नहीं लिखना, बस मैं अपने शॉब के लिए लिखूंगी, किताबों के लिए, किताबे चिपाऊंगी, ये वो, लेकिन मैं अब सिर्फ एक्टिंग करूंगी, क्योंकि वो बहुत और उसमें, ये भी एक सचाई है कि पैसा बहुत कमता हुता है, लिखने में, एक् चाहते हैं, उन्होंने क्या दिखाना, वो आपकी बात्तों है, ये वो, ज्रूर इसके बारे में, इसके लिए भी थोड़ी सी कुछ विद्यार्थी मैंने देखा है हाथ खड़ा कर रहे हैं कुछ पूछना चाह रहे हैं आप अपना प्रिशन जो है कुल बीर्ची से कर सकते हैं अभी आपने हाथ खड़ा किया था किसी ने जस्प्रीत या क्या नाम था मुझे जी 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 जरूर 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 मैं मैं पुछना चांदियां कि अगर सानू ओन स्टेज ना आना पए मतलब बैक्स्टेज ही मतलब कोई एमधा कम जो मेरे सरूप नो अग्गे ना लगके आए क्योंकि जेडी आक्टिंग हुन दी है मैं दुस्तार बनी हुए है तो मैं आक्टिंग दे नहीं आना चांदी क्योंकि मैंनो अपना सरूप बहुत ज्यादा प्यार है तो बैक्स्टेज रहे कि अगर कोई तुस्सी मतलब सजेशन देओ कि अगर मैंनो सामने ना आना पर या फिर बैक्स्टेज कोई काम हुए जो मेरते मतलब टुक के बैक्स्टेज ते बहुत सारे काम नहीं तो हम स्क्रीन ते सिर्फ ज्यादा तर दो लोग दिखते ने हीरो, हिरुन, विलेन या और कुछ क्रेक्टर जड़े में लेकिन ज्यादा तर जो कम है वो केमरे दे पिछे है जी में लेखक एक कहाणी लिखेगा आलग लिखेगा फिर केमामेन वह टो केमर्य दे पिछी होएगा फिर सिंगर ऑबी कीमर्य दे पिछे ही है ऑथी तो नुद्ध नुक on पता ह्यां अबाया बन ब法णा हे रहा एकला किने नाहम जिना नुद दो सी किंदे देख आ नहीत परवनना दा गाना आवादे वेच आ गया और फाइट मास्टर, फ्र मतलो राइटिंग, डांसिंग, फाइटिंग, सिंगिंग और इस तो ईलावा यह सारे नहीए, पहला सब थो पहला तो तो नों अपने अंदर पहचानना पहेगा, कि तुसी तो अडीरूची किस वेच है, क अब तुसी कॉस्ट्यूम दा देख सकते हैं गर्टियां किरतन गर्टियां मैं वाव वाव। तुह डि जडि रुची है वो सिंगिंग विच है राइट हैं कि आंग केंड जी MARK कि मैं पहला भी क्या सी किसी पहला होदे ले पूरी ट्रेनिंग लो भी अपने आपने आपनों पॉलिश करो अपनी सिंगिंग नूँ किसी ना किसी नूँ कर दिया ना कि अपना गुरू तारण कर लो कोई ऐसे म्यूजिक डारेक्टर या कोई गोर बड़े सिंगर जे ना तो मैं क्लासिकल सिखना शुरू करता है हो भी साज मैं शुरू कितने हैं वैसे मैं हर्मोनियम कर दिया बड़ दिल्रूबा भी महां स्टार्ट करना हो ना तो वेरी गुड ते बहुत अच्छा में लगया कि तो अंड़े विच ए है बाकी बहुत अंड़े जिवें कि मैं कि कॉस्ट्यूम दा है तुसे कॉस्ट्यूम देख सकते हो सेट डिजाइनिंग इमें बाकी बच्चें ले कह रही हैं कि सिर्फ एक्टिंग दा ही नहीं है कि एक अशिस्टेंट जॉइन कर सकते हो जी में अगर तो अड़ी बहुत अच्छी बाड़ी है तुसी बाड़ी बिल्डर हो तुसी कुछ फाइटिंग दा करना चाहूंदे तुसी किसी फाइट मास्टर नो जॉइन कर सकते हो फिर इसी तरह हो ड्रेस डिजाइन और सेट सकते हैं तुसी सीरी सिंगर बढ़ना चाहते हो पुरी मेनत करो पुरा जी मेकी कि तुसी क्लासिकल सिखना सुबता है के आव कंड़े के लिए gwoda करो आपना पूरा रियास करो खूंप मैनक यह पर आपक्ना यूतुब ले इक अपना यूट्वल्य एक आपक्ना रिकॉर्ड करके पा सक देओ, वही लोग देखन ताकि तुसी आ के दिखा सको और फिर पंजाबी बीच भी बहुत कम है जो की दिल्ली भी हो रहे हैं पंजाब बहुत पंजाबी फिल्म कि नहीं अची-अची बन रही हैं उत्थी जागे भी तुसी अपना गाना किसी ना किसी अची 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 आप से पूछा कि वेसे हमारी दस्तार बांदी हुई हमने तो मिंस की स्क्रीन के आगे नहीं आना चाहते हैं अगर यही सोच सबकी मीन्स सारे सीक्स की वही जो सारसी कि टर्बन और जो था इस तरह ड़ Caleb likes आट में था कि मिले जिसमें आप शोके लाओ taking to कर से कि मुझे नहीं आना है सामने क्योंकि मैंने दस्तार बान दिए मैंने स्क्रीन पर नहीं आना है यह हरे का अपने इंडिविजिल विचार हो सकता है हम किसी के विचार को कंडेम नहीं करना चाहिए और आप दस्तार के साथ भी अगर आप जैसे दिलजीत सांझ है उनोंत एक पूरी निसाल कया है कायम की हुई है कि आप किसी भी फिल्म में इपनी पगडी नहीं उतारी है पगडी के साथ ही उनुनने एस हीरो हो, क्या-क्या फिल्में दे रहे हैं हमें, तो ऐसा भी हो सकता है, आप दुस्तार के साथ भी सामने आये, और फिर भी आप अपना एक मकाम हासिल करिए, क्यों नहीं, और अगर कोई नहीं आना चाहता है, तो कोई बात नहीं, अभी एक वो लड़की थी ना, जो दंग करना चाहिए, है ना, हेलो, थैंक यू, क्योंकि मुझे तो लगता है कि अब जो है, पगड़ी तो एक स्टेटर सिम्बल हो गई है, जी, बहुत सारे वर्ट में जो है, वो रूल कर रही है, ऐसी बात नहीं है, बेलकि नहीं सुना था जब जी सिंग को, तो उन्हों नहीं का क्योंकि जहां भी मैं जाता था, पगड़ी के साथ, तो मुझे कहा जाता था, कि आप कैसे गजल गाएंगे, जबकि, मतलब, बहुत सारे लोगों को यह नहीं मालूम कि पूरा गुरु गुरंद साब जो है, वो राग माला पर अधारित है, जितना संगीन सिख धरम में है, उत्रा कहीं भी नहीं है, जो जो राग गुर्बानी में है, वो तो क्लासिकल सिंग, उसमें भी नहीं है, राग, उसमें का कि मेरे में हिम्मत नहीं थी, तो इसलिए मुझे जो है, अपने केस मतलब कतल करवाने पड़े, लेकिन कभी मेरे जमाने में दलेर मेंदी होता, तो म इसको देखके हिम्मत करता है यह उन्होंने खुद जो है कहा जगजी सिंग में तो मुझे नहीं लगता कि यह इस तरह की अब कोई बात है और कोई कुछना चाहता है हांजी पुपिल जी नमस्कार माडम जी नमस्कार हांजी मैं यह कहना चाहती हूं रोहन प्रीत और नेहा कक पड़का कल मैं वीडियो देख रही थी उन्होंने कहा कि हर सरदार लडगे को लड़की तो मेल जाती है पर हर लड़की को सरदार नहीं मिलता तो इसलिए हमें सरदार हूने पर प्राउड फिल करना चाहिये वाँ बहुत अच्छा उन्होंने यह सुनके मेंनेने यह सुना तो इसलिए सर्दारों को मायूस नहीं होना चाहिए तो अपनी पगड़ी के सार खुब आगे बढ़ें और जंडे गाड़ें एग्जेक्टली बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं और बहुत हिट हैं सर्दार आजकल तो बॉलिवुड वले और कोई कुछ पूछना चाहता है आईए दीमाला कि मैं कॉलेज में हूँ और हुआ यह कि मैं थोड़ा लेट और जॉइन करने में काम मिलेगी फाइल वैस में अब अब देख संब्सक्राइब को तो अब है मैं तोड़ा है सुनपाई कोलेज में आयो ही हो एकली हमारे यहां पर बड़ी आप यहां पर मच्छी है नेग की विजित है यहां बिलकुल है। हाँ, बिलकुल। मैंने सुना, मैंने थोड़ा साही सुना है हुभी। बहुत अच्छा लगा। हमारे हाँ पे बच्चे जो हैं ड्रेमेटिंगे सुसाइटी हैं। उसमें करते हैं काम। और आप जैसे लोग जब आते हैं और अपने पारे में बताते हैं तो बत्चों को बहुत अंदर से होता है कि कर रहे हैं तो शायद हमें भी भाईशे में ऐसा कोई मंच ऐसी कोई चीज मिल जाए जहांकर हम इस लेवल तक पहुत जाए। मैं मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आपने इतने अच्छे से चीजे समझाई हैं मैं एक रिक्वादिंगे के सारा सुनों भी मैंने ज़स्ट रभी थोड़ी ज़ए जोई जिए पर थोड़ी सी बाते सुनी उस तरी में बहुत अप्रा सुनी है और आपको बहुत थेखा है अच्छे और में आपने टाइम दिया बात कर दो थेंक युवरी मच्छ थेंक युवरी मुट्व नमस्कार कुछ बच्चे और मेरकल हाथ खड़ा कर रहे हैं कुछ पूछना चाहरे हैं चैट बॉक्स में लिख रहे हैं जी पुछना चाहरा है तो यह पूछिए कनमस्कार म्म म्मध कर लिए क्या मन अच्छ iss अब तो बहुत बद्लाव आ चुका है पहले हमारे जमने में यह जो social media नहीं होता था और email id यह और आप तो बहुत सी बहुत asan हो गया है बहुत से चीज़े अब platform इत्ति आ चुके हैं ott il ni platform अचगे हैं web series इतनी बन रहे हैs sketches इतने बन रहे हैं videos इडियो इतनी बन रही है और हमारे ज़माने में सिर्फ टीवी सीरियल होते थे और फिल्म होती थी उसी के लिए हम स्ट्रगल करते थे और जैसा कि मैंने पहले बिताया कि हम हाड़ कॉपी बनाते थे फोटो की उसके पीछे स्टिक्ड़ लगाते थे और ऑफिस ऑफिस जाके बांटते थे, कभी जो अंदर गुसने नहीं दिया जाता था, तो कैसे भी अपनी फोटो अंदर हम पहुंचाते थे, कि और फिर वेट करते थे, अब क्या है, आप एक्टिंग में स्ट्रगल करना बहुत आसान हो गया है, आप अपना पोर्टफोलो बनाएए, आप अपना बा पोर्टफोलियो आप डिली में बैठे हुए भी अपना पोर्टफोलियो और अपना फोटो चार पांच फोटो ज्यादा नहीं हां, जैसे फुल अपने फुल फोटो, अपना एसो एस, मतलब मिडल बाडी तक और फिर अपना क्लोज अप दोतिंग और अपना साइड पोस, इसकी चार-पांच फोटो जीजिए और सारे email IDs पे भेज दीजिए, ऐसे भेज रहे हैं अब, तो अब तो घर बैठे ही आप स्ट्रगल कर सकते हैं, तो इतना असान हो गया है, तबका और अपका ये फर्क है, काफी असान हो रहा है, आपने पीछे इर्फान खान के साथ भी एक फिलम की थी, सेट पे, तो उसका कुछ अनुबब बताईए हैं हमें, जी वो फिलम थी Hindi Medium, जिसकी शुटिंग आपके दिली में ही आकर हमने की थी, एक सीन था जान्नी चौक में हमने किया था, और बहुत मुश्किल हो गई थी, इतना crowd आ गया था, इतना crowd आ गया था, त तो वो सीन था कि मैं और मेरी बेटी हम घर से शॉपिंग के लिए निकलते हैं क्योंकि उसकी शादी फिक्स हो चुकी है, मतलब वो heroine नहीं है फिलम की, वैसे ही एक लड़की, मतलब एक और होता है न, अलग लगांजी क्रेक्टर, तो वो हम crowd दे कि इतना डर गई, कि हमें लड़की जो हमारी chief assistant को कहने आई कि director कह रहे हैं कि आप दोनों की चेहरे पे भाव आ रहे हैं, आप दोनों बहुत धरी हुई है, तो वो डर नहीं चाहिए, आप तो बिंदास आपको आना है, इदर उदर देखते हुए कि कोई अच्छा showroom दिख जाए, इसको लहंगा लेक चेंज किये, हमने फिर वो दिखाया कि हमें कोई डर ने, लेकिल लगता है ऐसे था कि इदर से भी लोग आके गिर जाएंगे उपर, इदर से भी आ जाएंगे, इतना पता नहीं क्यों, कहां से वो इतना crowd आ गया था, और एक सीन था उसका जो हमने प्रोल बाड में किया था, वो तो शोरूम के अंदर था, वहां इर्फान खान थे, जो की दिखाया था कि एक शोरूम के मालिक हैं और उनका नौकर है, पहले वो नौकर के साथ मैं और मेरी बेटी दोनों जूचती है, वो क्या है वो ज्यादा दिखाता नहीं था, तो हम उसे कहते हैं कि अरे दिखा न और दिखा, तो हमें कुछ पसंद नहीं आता, तो वो नौकर के इतना टैकल नहीं करना आता, कि मा मेटी को कैसे टैकल किया जाए, क्योंकि ये दोनों तो बड़ी पता नहीं क्या सोच कि घर से चली है, कि कैसा लेंगा लेना है, कैसा, तो फिर इर्फान खान आते हैं, वो ब खेलानी और खुशी हुई थी, मैं तो अचानक ही देख रही तो उन्होंने कहा कि ये सीक्वेंस फिलम में देखकर आपके, आप वो हंस्ते हंस्ते लोगपोट हो जाएंगे, तो उसमें कुल्बीर, बड़ेसरो और उसकी बेटी में इतना हसाया है, मतलो हमारे इतने टैंट अच्छी लगोगे, आप तो करिना पूर लग रही हो, और मनीश मलोतरा का मैं आपको दिखाता हूं, तो वो कोई भी वहां पे घागरा चोली लाकर ये कहके, कि ये मनीश मलोतरा का डिजाइन किया हुआ है, हमें देखते हो और हम मान जाती है, और फिर वो हमें लसी ओफर क और वो पिक्टराइज करते हुए भी बड़ा मजा आया, आज एरफान जी तो नहीं है हमारे इस दुनिया में, उन्हें याद करते हैं, हम कली में उनकी इंटर्वी देख रही थी, तो क्या कर सकते हैं, ये लेकिन वो एक्स्पीरियंस बहुत अच्छा रहा, कुछ कोई और कुछ कहना चाहता है, पूछना चाहता है? मैडम से? मैं एक कविता है, जो मैंने इस ही लाइन पर ही लिखी है, मतलों, फिल्मी लाइन पर ही ही लिखी है, अपने प्रफेशन के बारे में ही लिखी है, वहीं सुना देती हूं, और कविता का नाम है चिडी ते उसे बोट यह मैंने अपने बेटिया मेरी दो बेटिया है एक बेटि मैंने जैसा कि बताया था कि वहीं थी जब मैं बंबे आई तो तब वह आट नो साल की थी उसे होस्टल में मैंने पढ़ने बेदिया था फिर दूसरी बेटी का जनम यहां कर हुआ एहसास शाहिद आप लोगों ने उसको भी देखा होगो भी एक बहुत जादे बेटिया है यह निसी पता मैंनू ना इस गालता नुदर जी अभी पता लग गया ना इभी पता लग गया क्योंकि वह लड़की थी मैं देखी है बहुत वारे कि कुछ सीरियल वगरा इच नाम सुनिया हो यह ओठीक करें रहे हैं तो ज्यादा कम कर रहे हैं तो ज्यादा नाम कमा रही है तैच बूल मैं एक्टिंग भी जदब थे मेरी कवीता दस्रिलेख है च्डि तं उस्ति बोत जो मैं अपनी बेठियां देना समर्पद किती है एक्शन कट एक्शन कट एक्शन कट एक्शन कट एक्शन कट ऩी आवाराउत की बंकट पुतली जीवी ओ दिन पर मुड़केच नाता, ठकावट नल ठक्या, सुझे पैरा नाल, पस्या नसा नाल, तण्या जिस्म जिमें जान ही न रही होवे अचानक फिजाच गुणजी एक आवाज, पैक अप सेट ते होई हलचल, समेटल लगे सब आपो अपना साजो समान, आपो अपनी जिस्मों जान, जोश ते होश जिमें गुम सी सवेरतों, आई होन हुने ही मरे होई पैरानाल, निकली ओवी स्टूडियों बहार, ते खड़ो गई आके सडक विचकार, मन सी कि अचानक बुझ गया मन सी कि अचानक बुझ गया, दिमाग सी कि होर भी तन गया, कोई-कोई शुटिंग हुन्दी है हेक्टिक कोई-कोई शुटिंग हुन्दी है हेक्टिक सोचया उस, ये सोचया ए भी कि किते जामा, क्यों जामा, कि में जामा मन किते डूंगा ले गया, उदास, बहुत उदास कर गया पूत ते पवेखदे गेडच बैगया, कादे ले मना छड़ परा कादे ले मना छड़ परा, दूर तक सड़क हो चुकी सी सुननी, बतियां वाला स्टूडियो एकदम ही सोंगया लोग कदों कोलों सी लंगे, पता ने सी रह गया, जो रह गया सी पता, ओ ए सी कि ओ किन्नी है इकली इकलता ता उस्ता सराप है, विरलाप है, नित दा जाप है, उन्दा रेंदा सदा दा एहसास है को पहने रेच पाराया खाँ पर की पेंदा है फर्क दिन वी हुंदा तामी किन सी वेखर गो जिस्म सी की होर भी रह गया दिल भी खोरे की की कह गया अचानक पर्स्ट पया मोबाइल सी वज्या उस्ती सूर्थ परती उस्ती सूर्थ परती ऑन करके कन्ना नू लाया मौम तो किते हैं सुर्थ उस्ती पहला नहीं उनसी परती ते नाल परते हजारा जवाब जाना है किते क्यों है जाना ते नाल परते आए एहसास कियो क्यली नहीं उस नल जुडिया ने चार अखा जो लगिया ने बुहे दे नाल कदो परते गी मा जो ले आएगी चोगा पाएगी मूच ते करेगी लाड चुंज नाल चुंज जोड के बिठाएगी उना नू परांदी छाहेट ते करेगी हिफाजत मुस को रहतां दी मिल मंझ wrestle सूफनिया दी पेर सन की मॉन मंदे न रहे चाहित दोंड कि म。 přादण कीमर्श मंदे ना रहे ती बदन लगे जैस हने रेमोची दे ते वदन लगे हने रेमोचेते व दन लगे थीज हने रेमोची दे बहुत ङलगे प इस हने देमची हूभां य Shiv ने मुच बगों कोई कुछ पूछना चांदा है मैडम तो कोई पूछना चाहता है कोई स्वाल वैसे थी सेड़ा जड़ा है समा हो चुक है हो जी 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 ठीक है फिर मैं एसास मों बुला ले नहीं है हांजी हांजी जी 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 बिलकुल बिलकुल एक सेक्ड में देना हांजी हांजी हेलो हेलो हांजे है अलिध्र रिखक्रण बाईंट तो छो लेग है जी दिध्र जी जी शलिए फिर मैं के नंžांडना scriptures अगली बार हैसास आपका इनमबर लगे हमारे कॉलिज में बिल्कुल एनीटाइम जब भी आपना वीडियो ओन कर ले तो एक गुरुप फोटोग्राफ हो जाएगा हाँ कभी ऐसास आए जैसा कि आप में कहा ना कि अगली बार इसी कर नमबर लगेगा ये भी अपने एक्सपिरिंस अपने सब बता सकती है स्टुरेंट्स को बिल्कुल बिल्कुल एनीटाइम वेनेव यू गैस कॉल मैं I would love to be a part of this बहुत अच्छा लगा ये तो बहुत ही अच्छा हो गया हमें एक साथ दो दो कलाकार देखने को मिल गए ये तो हो गया ना वह क्या कहते है उन वन बायगा ये वाए पुझा लाट सरी दो ने का वाए टो डिया ने का फायदा हो गया मुझे लुक्ता है कि सारे विद्यार्थी एक बार इनके लिए क्लैपिंग तो करी सकते हैं हाँ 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 अगर आप पॉल्स में तो जैसे आप आप में कांच राउन होता है I think working when I was very happy क ciudad करना की टीजैनि अपकी मम्मी को सुन कर हमें आप हम दूआ करते हैं कि आप इक ममी आप दोनों या मुझे लगता है सास जी मैंने आपको कुछ दोचा थोड़े गिन पहले ही कहीं किसी सीरियल में या किसी चीज में देखा है आपका फेस अभी मैं देख रही हूँ ना मुझे लगता है अभी जस्त मैंने कुछ इसमें देखा है मुझे याद भी आरा लेकिन मैंने भी देखा है आप लोग मैंने आपकी वो वीडियो देखी ती त्वाड़ा गुत्ता-गुत्ता वली हम दोनों ने काफी sketches काफी किये हैं जैसे ये TVF के लिए और Netflix के लिए और एसे रील्स तो बनाते रहते हैं और sketches काफी लोग पसंद करते हैं हम दोनों को अपने web series के बारे में बताओ ये जो आपका है मैं अपर देखे मैं लगे हाथ बता देती हूं कि ए सघस्ष अपर धिल्स पर मेरे की सोनी लिफ, मेरे के अँ एक शोmas का अगया है G захौया है भलिया ये सब्सक्राइड है भाँ अच्छा इला टा ये सिर्ट नि तर फी्य वहा ऊज़ा है कि मैं किती धमाकेदार हूं, यह यह देखा है लौग अर। एक पर विदा दिकल अर। इसका अमाज़न पे आरा है जुसरा शोड और लड़की चोरी करती है चोरी करनाली लड़की को आप पकड़ती है ऐसे अंधी ila शुटिंग करने आज